नमस्कार दोस्तों, China अब दुनिया की सबसे अमीर कंट्री बन चुका है। सही सुना आपने। एक रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका को पीछे छोड़कर China अब Worlds Richest country बन गया है। सुनकर लगेगा कि सेलिब्रेट करने वाली बात है ये चाइनीज सरकार के लिए, चाइनीज लोगों के लिए, लेकिन पीछे ही पीछे कई economic experts पॉइंट आउट कर रहे हैं कि China जल्द ही एक बहुत ही भारी economic crisis में गिर सकता है। ऐसा कैसे हुआ और कौन सी ये economic crisis आ सकती है, आइए जानते हैं आज के इस video में।
Now, China has surpassed United States to become the richest nation in the entire world as the global wealth has tripled over the past two decades.
The collapse of Chinese property giant Evergrande unfolds. Shares in the highly indebted company have fallen 80% this year, and analysts fear the crisis could spread throughout China's property sector. And
Housing affordability in China right now is among the worst in the whole world.
The problems in China could lead to a, quote, sudden correction of real estate prices.
पहले तो richest country बनने का मतलब क्या होता है, इसे बेसिकली आप समझ सकते हो दोस्तों, wealth. एक इंसान कितना अमीर है कैसे आप मेजर करते हो, यही देखकर ना कि उस इंसान के पास कितनी जमीन है, कितनी property है, उन सब की टोटल वैल्यू क्या है, कितना बिजनेस वो ओन करता है, बिजनेस में कितनी मशीनें रखी हैं, उन सब की टोटल वैल्यू क्या है, एक इंसान की इससे टोटल wealth निकाली जा सकती है। ये चीज GDP से काफी अलग है। GDP को आप इक्विवेलेंट मान सकते हो इस चीज का कि एक इंसान साल भर में कितनी कमाई कर रहा है। तो एक देश का GDP होता है एक साल में एक पूरे देश में कितने अमाउंट के गुड्स बेचे गए, कितना सामान बेचा गया और कितनी सर्विसेज बेची गई, the total market value of all goods and services in a country. और मेनली तीन सेक्टर्स में डिवाइड किया जा सकता है GDP को, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री और सर्विसेज सेक्टर। एग्रीकल्चर यानी grains, fruits, vegetables, forestry, industry मतलब माइनिंग, कंस्ट्रक्शन, मैन्युफैक्चरिंग, और सर्विसेज मतलब पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, होटल्स हो गया आपके, ट्रांसपोर्ट, टूरिज्म या फाइनेंशियल सर्विसेज। अब जब हम GDP की बात करते हैं तो हमें देश की पॉपुलेशन को भी अकाउंट में लेना चाहिए, क्योंकि खुद ही सोचकर देखो, एक परिवार है जो हजार रुपए पर महीना कमा रहा है लेकिन परिवार में सिर्फ दो ही बच्चे हैं, और एक परिवार है जो दो हजार रुपए पर महीना कमा रहा है लेकिन परिवार में दस बच्चे हैं। तो सेम अमाउंट ऑफ पैसा इतने लोगों में बांटा जाएगा तो पर पर्सन को कम मिलेगा। तो इवन दो अगर एक देश का GDP ज्यादा है, अगर उस देश की पॉपुलेशन भी ज्यादा है, तो ये इतना अच्छा नहीं है। इसी रीजन से GDP पर कैपिटा हम कैलकुलेट करते हैं, जो कि मेनली होता है GDP पर पर्सन। तो China दुनिया की सबसे अमीर कंट्री बन चुका है wealth के मामले में। वहां पर जितनी पॉपुलेशन है लोगों की, हर इंसान की अगर wealth को एडअप करोगे तो वो दुनिया की सबसे अमीर कंट्री है। लेकिन अगर हम GDP पर कैपिटा की बात करेंगे तो China कहीं भी स्टैंड नहीं करता टॉप पर। 2020 की GDP पर कैपिटा की रैंक देखोगे तो China की सिक्सटी थर्ड रैंक है और USA फिफ्थ पोजीशन पर है। अगर हम ओवरऑल GDP की भी बात करें तो इसमें भी USA आगे है। इनफैक्ट USA दुनिया की नंबर वन कंट्री है ओवरऑल GDP में एट twenty Trillion dollars approximately. China दूसरे नंबर पर आता है दुनिया में at around approximately 15 trillion dollars. India at present approximately 3 trillion dollars की economy है। तो इन दोनों केसेस में पीछे होने के बावजूद भी China ने USA को ओवरटेक कर लिया है ओवरऑल नेशनल wealth के मामले में, अकॉर्डिंग टू मैकेंसी रिपोर्ट। ये रिपोर्ट बनाई गई थी 10 देशों की नेशनल बैलेंस शीट को एनालाइज करके। इस रिपोर्ट की कुछ और फाइंडिंग्स, इसने बताया कि दुनिया भर की टोटल wealth जो है वो पिछले दो दशकों में ट्रिपल हो चुकी है। 156 ट्रिलियन डॉलर से लेकर अब 514 ट्रिलियन डॉलर्स तक पहुंच चुकी है। China की wealth में एक जबरदस्त ग्रोथ दिखी है। साल 2000 में, यानी आज से करीब 20 साल पहले, China की ओवरऑल wealth सिर्फ 7 ट्रिलियन डॉलर्स थी और आज के दिन ये हो गई है 120 ट्रिलियन डॉलर्स, यानी 17 गुना का इंक्रीज। इस सेम टाइम पीरियड में USA की टोटल ओवरऑल wealth दो गुना बढ़ी है, आज के दिन हो गई है 90 ट्रिलियन डॉलर्स। तो ये कंपैरिजन है ओवरऑल wealth का। आज के दिन China at 120 trillion dollars, USA at 90 trillion dollars. एक सवाल शायद आपके मन में यहां पर उठेगा कि साल 2000 में USA China से ज्यादा अमीर था और हर साल एनुअल GDP USA का ज्यादा रहा है China से, तो फिर कैसे China ज्यादा अमीर बन गया USA से, इवन दो USA का GDP इतना ज्यादा रहा है? इसका आंसर बड़ा इंटरेस्टिंग है। अब GDP ग्रोथ दोस्तों कई ऐसी चीजों से आ सकती है जो एक्चुअली में यूजलेस चीजें हैं। इमेजिन करके देखो एक ऐसा देश जहां पर लोग बहुत सारा जंक फूड खाते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं, बर्गर्स खाते हैं और उस देश का GDP इन्हीं चीजों से बढ़ता हो। एक इंसान जब इतना सारा जंक फूड खाएगा अनहेल्दी हो जाएगा, उसे शायद हॉस्पिटल जाने की जरूरत पड़ेगी, टैक्सी में बैठकर वो हॉस्पिटल जाएगा, हॉस्पिटल में उसको ट्रीटमेंट मिलेगी और ट्रीटमेंट के बाद वो वापस टैक्सी में बैठ के घर आ जाएगा। अब इस पूरे सिनेरियो में हर पॉइंट पर GDP बढ़ रहा है देश का, जंक फूड खाने से GDP बढ़ रहा है देश का, टैक्सी राइड में बैठने से GDP बढ़ रहा है देश का और हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट से भी GDP बढ़ रहा है, क्योंकि हर पॉइंट पर पैसे दिए जा रहे हैं, पैसे का ट्रांसफर होने लग रहा है। लेकिन इस सिनेरियो में ओवरऑल क्या उस इंसान की wealth में कोई इंक्रीज आएगा? नहीं आएगा। ओवरऑल कोई बेनिफिट नहीं होगा, क्योंकि जंक फूड खा लिया, टैक्सी राइड खत्म हो गई और ट्रीटमेंट भी देने के बाद काम खत्म। अब इसे एक ऐसे देश से कंपेयर करो जहां पर मोस्टली GDP बढ़ने लग रहा है नई बिल्डिंगें बनाने से, नए हाईवेज बनाने से, नई कंस्ट्रक्शन करने से, नई फैक्ट्री सेटअप करने से। इस दूसरे देश में एक्चुअली में wealth में भी इंक्रीज आएगा, क्योंकि इन सारी चीजों से दौलत भी बढ़ रही है। और मोटे मोटे तौर पर यही डिफरेंस है USA और China के बीच में। इसी चीज को स्टैटिस्टिकली डेटा के आधार पर बताऊं तो ये कंपैरिजन देखिए China और USA के बीच में। दोनों देशों में GDP में सर्विसेज सेक्टर और इंडस्ट्रीज कितने परसेंटेज कंट्रीब्यूशन देती हैं GDP में। China में सर्विसेज सेक्टर 54.5% पर है और इंडस्ट्रीज का कंट्रीब्यूशन 37.8% पर है। दूसरी तरफ USA में सर्विसेज सेक्टर 77.3% कंट्रीब्यूशन करता है और सिर्फ 18.2% कंट्रीब्यूशन आता है इंडस्ट्रीज से। और यही डिफरेंस मैंने आपको एग्जांपल के थ्रू समझाया था, जो जंक फूड खाना हुआ, टैक्सी सर्विसेज का इस्तेमाल करना हुआ, हेल्थ केयर सर्विसेज का इस्तेमाल करना हुआ, ये सब सर्विसेज हैं, ये सब सर्विस के सेक्टर में आता है। और नई कंस्ट्रक्शन करना, ये सब इंडस्ट्री के सेक्टर में आता है। लेकिन अब सवाल उठता है कि इतनी डेवलपमेंट के बावजूद भी China पर क्यों सवाल उठाए जा रहे हैं, क्यों एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि China में जल्द ही economic crisis आ सकती है। इसके लिए China की टोटल wealth को थोड़ा और गहराई से देखते हैं, इसका ब्रेकडाउन देखते हैं। दुनिया भर में 35% wealth आती है जमीन से, 33% घरों से, तो करीबन 68% टोटल wealth real estate से आती है। लेकिन China के लिए यही नंबर है 78% पर। अब अगर आप इस पाई चार्ट को एक इंसान की इंडिविजुअल wealth से कंपेयर करेंगे तो यहां पर कुछ अनयूजुअल नहीं है, ऐसा ही होता है। एक इंसान की भी ज्यादातर wealth जो property एक इंसान ओन करता है उसी से ही आती है। जमीन जो है, real estate एक इंसान ने खरीद रखी है। तो एक देश के लिए भी 60-70% सिर्फ property real estate से आना कोई अनयूजुअल चीज नहीं होनी चाहिए। लेकिन तब क्या होगा अगर मैं कहूं आपने अपनी property की वैल्यू को ओवर एस्टिमेट कर लिया हो, आपको लगता है कि आपके घर की कीमत यहां पर 10 करोड़ होनी चाहिए, लेकिन एक्चुअली में वो सिर्फ 1 करोड़ है। लेकिन आप कभी अपने घर को बेच नहीं रहे हो तो एक्चुअली में आपको पता नहीं चलेगा ये। जब आप बेचने जाओगे तब आपको पता लगेगी कि एक्चुअली में आपकी property की वैल्यू क्या है। और एग्जैक्टली यही चीज China में होने लग रही है। China में एक real estate bubble बनने लग रहा है। फाइनेंस के सेक्टर में एक बबल किसे कहते हैं, इस चीज की बात मैंने इस पुराने video में करी थी, the dark side of stock market, कि कैसे stock market में बबल्स फॉर्म होते हैं। इसका बेसिकली मतलब यह है कि किसी चीज का एक्चुअल प्राइस कम है और जो स्पेक्यूलेट कर रहे हैं किसी चीज का प्राइस वो काफी ज्यादा है। अब सवाल ये उठता है कि China में ऐसा हुआ क्यों? चाइनीज सरकार का स्टेट कैपिटलिज्म एक बड़ा मेजर रोल प्ले करता है यहां पर। चाइनीज सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपनी लोकल सरकारों के लिए टारगेट्स रखे थे कि कम से कम तुम्हें इस रीजन में इतनी GDP Growth rate लाकर दिखानी है। तो लोकल गवर्नमेंट्स के ऊपर बहुत प्रेशर था, क्योंकि China में वैसे भी डिक्टेटरशिप है, वहां की सेंट्रल गवर्नमेंट बिल्कुल स्ट्रिक्टली बताती है कि कम से कम इतना तुम्हें करना पड़ेगा, नहीं हम तुम्हें हटा देंगे। तो लोकल गवर्नमेंट्स के ऊपर इतना प्रेशर था GDP Growth rate लाने के लिए, और उन्हें दिखा ये करने का सबसे आसान तरीका है और बिल्डिंगें खड़ी करे जाओ और कंस्ट्रक्शन करे जाओ, real estate के प्राइसेस को इन्फ्लेट करके दिखा दो। ये इस हद तक किया गया, कंस्ट्रक्शन इतनी स्पीड से करी गई कि real estate ने 29% कंट्रीब्यूशन दिया China के एनुअल GDP में। फॉर कंपैरिजन बताऊं तो इंडिया में real estate सिर्फ 7% कंट्रीब्यूशन देता है इंडिया के एनुअल GDP को। ग्राउंड रियलिटी यही है कि China में आम आदमी के पास इतना पैसा नहीं आ पाया कि वो इतने महंगे अपार्टमेंट्स में रहना अफोर्ड कर पाए, जिसकी वजह से China में हमें ghost towns देखने को मिल रहे हैं। ढेरों ऐसे अपार्टमेंट्स, ऐसी बिल्डिंगें जहां पर रहने के लिए कोई है नहीं, क्योंकि कोई अफोर्ड नहीं कर सकता उनमें रहना। 6 करोड़ से ज्यादा अपार्टमेंट्स China में खाली पड़े हैं, ऐसे घर जहां पर कोई नहीं रह रहा है। अगर ये एज्यूम कर लो कि एक, एक अपार्टमेंट में 3 लोग रहते हैं ऑन एवरेज, तो 20 करोड़ से ज्यादा लोगों के लिए घर China में बन रखे हैं। 50 से ज्यादा ऐसे टाउन्स जो हैं, ऐसे छोटे-छोटे शहर China में जो बनाए गए हैं, उन्हें गोस्ट टाउन का दर्जा दिया गया। एक ऑब्वियस सा सवाल आपके मन में यहां पर आएगा कि अगर ये अपार्टमेंट्स रहने के लिए इतने महंगे पड़ रहे हैं तो ये real estate companies इन अपार्टमेंट्स के प्राइस कम क्यों नहीं कर देती ताकि लोग इन्हें अफोर्ड कर पाए और इनमें रह पाए। इसके पीछे सिंपल सा रीजन ये है कि इन सारी real estate कंपनीज ने बड़े-बड़े लोन लिए थे बैंकों से कि वो ये अपार्टमेंट्स बना पाए, ये प्रॉपर्टीज बना पाए, और अगर इस प्राइस पर ये उन्हें नहीं बेच पाए तो वो लोन वापस नहीं चुका पाएंगे। ये कंपनीज डेट में चली जाएंगी, बैंकरप्ट हो जाएंगी, और यही एक्चुअली होने भी लग रहा है। China में real estate कंपनीज की ओवरऑल डेट पांच ट्रिलियन डॉलर्स तक पहुंच चुकी है। लार्जेस्ट real estate कंपनी है यहां पर Evergrande. इसी रीजन से आपने हाल ही में सुना होगा कि China में Evergrande Crisis आ रही है। जो छह करोड़ से ज्यादा अपार्टमेंट्स खाली पड़े हैं China में, इस एक कंपनी के उनमें से सोलह लाख अपार्टमेंट्स हैं। इस एक कंपनी ने तीन सौ बिलियन डॉलर्स के लोन लिए थे बैंक से, और अब वापस चुकाने में उन लोन्स को बड़ी परेशानी हो रही है। ये कंपनी इतनी बड़ी है कि ये बैंकरप्ट चली गई तो पूरा मार्केट क्रैश कर सकता है China में। इसी साल सितंबर में इस कंपनी का शेयर प्राइस अस्सी परसेंट नीचे गिर गया था और इसकी बॉन्ड्स को भी डाउनग्रेड कर दिया गया है क्रेडिट एजेंसीज के द्वारा। हालत इतनी खराब हो गई है कि ये कंपनीज अपने एम्प्लॉइज से कहने लग रही है कि हमें लोन दे दो। कई एक्सपर्ट्स इस सिचुएशन को USA के दो हज़ार आठ के हाउसिंग बबल से कंपेयर करते हैं, जिसकी वजह से दुनिया भर में दो हज़ार आठ की economic crisis आई थी। Evergrande को लेहमन ब्रदर्स की तरह देखा जा रहा है, जो दो हज़ार आठ में कंपनी थी जिसे माना गया था कि ये too big to fail company है, इतनी बड़ी कंपनी है ये फेल नहीं हो सकती, लेकिन फेल हो गई थी वो। Evergrande भी कई और सेक्टर्स में इन्वॉल्व है, बहुत ही बड़ी कंपनी है ये। Electric cars, food, drink production, football team भी है इनकी, और टोटल में एक लाख पच्चीस हजार से ज्यादा एम्प्लॉइज हैं कंपनी के। ये कंपनी इतनी बड़ी है, इसकी वजह से ही इस कंपनी का stock market पर भी इंपैक्ट बहुत बड़ा है। जब इस कंपनी के शेयर्स नीचे गिरे थे उस सेम दिन जो दुनिया के टॉप richest लोग थे, including Jeff Bezos, Elon Musk, Mark Zuckerberg, इनकी टोटल wealth twenty-six billion dollar से नीचे गिरी थी उस दिन जिस दिन इनके इसके कंपनी के शेयर प्राइस नीचे गिरे थे। अब क्या सॉल्यूशन है ऐसी सिचुएशन में? कुछ लोग कहते हैं कि Evergrande कंपनी अपने एसेट्स को बेच सकती है कुछ और पैसे कमाने के लिए, अपने गोस्ट अपार्टमेंट्स को बहुत ही डिस्काउंटेड रेट पर बेच सकती है कि कुछ तो पैसे आ पाए कम से कम। लेकिन ऐसी कंपनीज के लिए आखिरी ऑप्शन बचने का हमेशा देखा जाता है सरकार, सरकार से मदद लेना। अब यहां पर एक बड़ी हिपोक्रेसी देखने को मिलती है इन सारी बड़ी कॉर्पोरेट कंपनीज की कि ये हमेशा जब सक्सेसफुली चल रही होती हैं कंपनीज तब तो ये सरकार को कहती है कि हमारे बिजनेस में इंटरफेयर मत करो, हम तो बिल्कुल अनरेगुलेटेड कैपिटलिज्म चाहते हैं, हम नहीं चाहते कि सरकार किसी भी तरीके से इंटरफेयर करे, हम बिल्कुल प्योर कैपिटलिज्म में बिलीव करते हैं, फ्री मार्केट वाले में। लेकिन जब इन कंपनीज की ये हालत आती है कि ये कंपनीज बिल्कुल डूबने वाली हैं, पैसे की जरूरत है, तब ये हाथ जोड़कर सरकार के सामने आ जाती है कि प्लीज हमें अपना सोशलिज्म दे दो, हमें अपने पैसे दे दो, प्लीज हमारा बेल आउट करा दो यहां पर। मतलब सरकार अपनी तरफ से टैक्स पेयर का पैसा दे इन कंपनीज को बचाने के लिए। आप सोचोगे कि ये तो बड़ा आउटरेजियस है, ऐसा कैसे कर सकती है सरकार, कंपनी डूब रही है डूब जाने दो। अब यहां पर ये कंपनीज ये लॉजिक इस्तेमाल करती हैं कि देखो हमारी कंपनी इतनी बड़ी है, इतने सारे एम्प्लॉयज हैं, अगर हमारी कंपनी डूब गई तो इससे stock market भी डूब जाएगा, इतने सारे लोग अनएम्प्लॉयड हो जाएंगे, पूरे देश की economy पर असर पड़ेगा, इसलिए हमारी कंपनी को बचाना बहुत जरूरी है, इसलिए सरकार को मदद करनी चाहिए हमारी। यही चीज USA में भी हुई थी और बहुत से लोगों ने क्रिटिसाइज किया था इस चीज को। 2008 की क्राइसिस के बाद सरकार ने बेल आउट किया था इन डूबती हुई कंपनीज को और सड़कों पर प्रोटेस्ट भी हुए थे USA में इसको लेकर। चाइनीज सरकार ने इस क्राइसिस के रिस्पॉन्स में क्या किया है वो भी देखना बड़ा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि चाइनीज सरकार अक्सर ऐसे मामलों को लेकर बड़ी प्रोएक्टिव रहती है। तो xi jingping की सरकार ने कुछ बड़े रेगुलेटरी क्रैकडाउन्स किए हाल ही में। बैड लोन्स को कम करने के लिए इन्होंने एक रेगुलेशन इंट्रोड्यूस करी है, थ्री रेड लाइंस, यानी तीन नई कंडीशंस बनाई गई हैं कंपनी के लिए जिसके बेसिस पर वो लोन्स ले सकती हैं। फॉर एग्जाम्पल इनमें से एक ये कंडीशन है कि एक कंपनी की नेट डेट एक कंपनी की ओवरऑल इक्विटी से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अक्टूबर के महीने में पाया गया था कि China की 30 बड़ी property कंपनीज में से 20 बड़ी property कंपनीज ने इन रेड लाइंस को क्रॉस कर दिया है। इसके अलावा बहुत सी बड़ी real estate कंपनीज को फोर्स किया जा रहा है सरकार के द्वारा कि कुछ पोर्शन डेट को इसी वक्त इंस्टेंटली रीपे किया जाए। और करप्शन को पकड़ने के लिए China ने एक नई टीम बनाई है कि सारे जो इनके स्टेट गवर्नमेंट के बैंक्स हैं, जो नेशनल फाइनेंशियल रेगुलेटर्स हैं और जो ये जो कंपनीज हैं, सब पर करप्शन चेक किया जाए कि यहां पर कितनी करप्शन होने लग रही है। अब ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है क्योंकि बहुत से लोगों को लगता है कि एक डिक्टेटरशिप जब होती है देश में तो करप्शन खत्म हो जाएगी, क्योंकि वहां पर डिक्टेटर बड़े स्ट्रांगली बिहेव करेगा जो भी लोग करप्शन करेंगे उनके साथ। लेकिन ऐसा एक्चुअली में होता नहीं है। इनफैक्ट जो डेमोक्रेसीज होती हैं, जो बहुत अच्छी डेमोक्रेसीज होती हैं, वहां पर कम करप्शन देखने को मिलती है डिक्टेटरशिप्स के कंपैरिजन में, क्योंकि डिक्टेटरशिप्स में कोई भी सवाल करने से डरता है, कोई इंडिपेंडेंट एजेंसीज नहीं होती चेक करने के लिए कि यहां पर करप्शन हो रही है या नहीं हो रही। विसल ब्लोअर्स को दबाया जाता है, कोई ढंग का इंडिपेंडेंट मीडिया नहीं होता स्क्रूटनाइज करने के लिए करप्ट लोगों को। इसी रीजन से हमें करप्शन देखने को मिलती है China जैसी कंट्रीज में। आज के दिन property रेट्स bejing और शेंजन जैसे शहरों में इतने ऊपर चले गए हैं कि वो 55 गुना ज्यादा हो गए हैं एक आम China के एवरेज इंसान के एनुअल इनकम से। इसका मतलब हुआ, इमेजिन करके देखो, आपकी सैलरी है 1 लाख रुपए पर महीना, तो साल में आप 12 लाख रुपए कमाते हो। आपके लिए एवरेज अपार्टमेंट का प्राइस है 6.6 करोड़ रुपीस, यानी आपकी 55 साल की सैलरी लगेगी कि आप एक एवरेज अपार्टमेंट अफोर्ड कर पाओ अपने शहर में। इमेजिन कर सकते हो, ये यही China में होने लग रहा है। आप शायद सोचोगे ऐसे केस में कि लोन लेकर घर खरीदा जा सकता है, लेकिन China में रूल है कि टोटल अमाउंट जो है उसका सिर्फ 60% तक का ही लोन मिल सकता है, यानी कम से कम 40% आपको टोटल अमाउंट का डाउन पेमेंट करना पड़ेगा, जो कि पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो अगला ऑप्शन बचता है रेंट करना अपार्टमेंट को।
ये करने के लिए भी रेंट प्राइसेस इतने ज्यादा है वहां पर कि फ्रेश ग्रेजुएट्स को कम से कम 40% अपनी सैलरी सिर्फ रेंट में स्पेंड करनी पड़ रही है। तो अगर आप एक लाख रुपए पर महीना कमाते हो तो सिर्फ चालीस हजार रुपए तो आपके रेंट में ही चले गए। और इसी क्राइसिस की वजह से एक कॉन्सिक्वेंस क्या हो रहा है कि लोग बच्चे पैदा करने अवॉइड कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो बर्थ रेट्स हैं China में वो बड़ी तेजी से नीचे गिर रहे हैं। China ने पहले वन चाइल्ड पॉलिसी को हटा दिया, टू चाइल्ड पॉलिसी इंट्रोड्यूस करी, अब टू चाइल्ड पॉलिसी को भी हटा दिया गया है, अब एक थ्री चाइल्ड पॉलिसी इंट्रोड्यूस करी है। <laughs> सरकार चाह रही है कि लोग और बच्चे पैदा करें, इतनी तेजी से पॉपुलेशन कम ना हो। और रीजन इसके पीछे यही है कि इतने महंगे घर के प्राइसेस हो गए हैं कि लोग कह रहे हैं कि क्या फायदा ज्यादा बच्चे करने का, हम अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे उनको पालना पोसना बड़ा करना। अब जो अमीर लोग हैं वो तो और property खरीदे जा रहे हैं इन्वेस्ट करने के लिए, जिसकी वजह से प्राइसेस और ऊपर जा रहे हैं और inequality बहुत ज्यादा बढ़ रही है। ये एक ऐसी चीज है जो ना सिर्फ China में बल्कि USA में और इंडिया में भी होते हुए देखने को मिल रही है। मिडिल क्लास और गरीब लोगों के लिए घर खरीदना अनअफोर्डेबल बन गया है और अमीर लोग दो तीन चार पांच घर खरीदे जा रहे हैं इन्वेस्ट करने के लिए। इस inequality को काउंटर करने के लिए चाइनीज सरकार ने कॉमन प्रॉस्पेरिटी ड्राइव शुरू करी है। 2017 में xi jingping ने बड़े फेमसली कहा था कि जो घर हैं वो लोगों के रहने के लिए होते हैं, ना कि स्पेक्यूलेट करने के लिए। इसी के तहत सरकार अगले पांच सालों में एक नया property टैक्स लाने की सोच रही है। प्रपोज किया गया है कि अगर लोग घर खरीद रहे हैं अपने खुद के रहने के लिए तो कोई टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन अगर कोई दूसरा घर खरीद रहा है, तीसरा घर खरीद रहा है इन्वेस्ट करने के लिए, तो काफी ज्यादा property टैक्स लगाया जाएगा उन पर, ताकि real estate के प्राइसेस एक मॉडरेट लेवल तक आ सकें, लोगों के लिए घर खरीदना अफोर्डेबल बन सके। China में 2008 के डेटा के अकॉर्डिंग करीब 70% लोग जो घर खरीद रहे थे वो फर्स्ट टाइम बायर थे, यानी अपने लिए रहने के लिए खरीद रहे थे। लेकिन 2018 के डेटा के अकॉर्डिंग सिर्फ 11% लोग फर्स्ट टाइम बायर थे। ऑलमोस्ट 90% लोग सिर्फ इन्वेस्ट करने के लिए घर खरीद रहे थे। कई एक्सपर्ट्स चाइनीज सरकार की इन स्ट्रैटेजीज को क्रिटिसाइज करते हैं, ये कहते हुए कि इन चीजों की वजह से और कंपनीज उभर कर नहीं आ पाएंगी, इकोनॉमिक ग्रोथ कम हो जाएगी देश की। लेकिन ये तो टाइम ही बताएगा कि China एक्चुअली में इस क्राइसिस से कैसे डील करता है और डील कर भी पाता है या नहीं कर पाता। आपकी क्या राय है इसके बारे में नीचे कमेंट्स में लिखकर बताइए, और उम्मीद करता हूं video इंफॉर्मेटिव लगा होगा। मिलते हैं अगले video में, बहुत बहुत धन्यवाद।